प्रदेश सहित देश भर में हो रही धर्म और राजनीति पर चर्चा को लेकर भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता केएस चौहान ने ग्रैंड ACN news से खास चर्चा करते हुए बेबाकी से अपनी बात रखी। आइए देखते हैं केएस चौहान से हुई बातचीत के खास अंश। दर्शकों, ग्रैंड ACN news में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। धर्म और राजनीति, जी हां, आज हमारे चर्चा का विषय है धर्म और राजनीति। वर्तमान में धर्म और राजनीति देश में एक दूसरे का पर्याय बन चुके हैं। इसको लेकर वाद विवादों का दौर भी लगातार जारी है। इसी के मद्देनजर हमने कुछ चर्चा करनी चाहिए केएस चौहान जी से। ये प्रदेश प्रवक्ता हैं भारतीय जनता पार्टी के, साथ ही जिला उपाध्यक्ष भी हैं। इन्होंने अपना कीमती वक्त हमें दिया। सबसे पहले इनका स्वागत करते हैं। सर, आपका स्वागत है।
नमस्कार।
सर, मैं सबसे पहले जानना चाहूँगी, ऐसा माना जाता है या लोगों में ऐसा भ्रम भी है या कहते भी हैं कि भारतीय जनता पार्टी जो है वो धर्म की राजनीति करती है, क्या कहना चाहेंगे?
<laughs> जी बिल्कुल करती है, धर्म की राजनीति करती है। अगर विकास करना धर्म है तो बिल्कुल करती है, धर्म की राजनीति करती है। अगर अपनी इकोनॉमी को फिफ्थ लेवल में लाना, पूरे वर्ल्ड में फिफ्थ पोजीशन में लाना और ब्रिटेन को पछाड़ना जिसने हमारे ऊपर राज किया था 200 साल, उसको अगर पिछाड़ना धर्म की राजनीति तो बिल्कुल धर्म की राजनीति करती है। अगर पंचानवे प्रतिशत लोगों लोगों तक बिजली पहुंचाना, गांव-गांव में बिजली पहुंचाना, अगर ये धर्म की राजनीति तो बिल्कुल धर्म की राजनीति। अगर फ्री वैक्सीनेशन लगवाना और फ्री अस्सी करोड़ लोगों को मुफ्त अनाज देना अगर धर्म की राजनीति तो बिल्कुल धर्म की राजनीति है। अगर रोड जो 38 किलोमीटर रोज आज, आज बन रही है, जो दो हज़ार दो हज़ार चौदह में से अभी तीन गुना ज़्यादा है, और 2014 से पहले 50,000 किलोमीटर बनी हुई थी, 2014 के बाद अभी 9 सालों में 50,000 किलोमीटर बन चुकी है। अगर ये ऐसा करना अगर धर्म की राजनीति है तो बिल्कुल धर्म की राजनीति है। अगर मान लीजिए कि इंडस्ट्रियलाइजेशन करवाना धर्म की राजनीति तो धर्म की राजनीति है। स्टार्टअप के लिए लोन देना धर्म की राजनीति तो हाँ हम धर्म की राजनीति करते हैं। अगर मनरेगा में सबको रोजगार देते हैं तो अगर वो धर्म की राजनीति है तो हाँ हम धर्म की राजनीति करते हैं। अगर दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब देना है और आतंकवाद को हमारे घर से निकालना है, हमारे देश से निकालना है तो हाँ हम धर्म की राजनीति करते हैं। इसमें कहाँ कोई दिक्कत है? ये धर्म की राजनीति अगर है, अगर आप मानते हैं तो हाँ ये धर्म की राजनीति है और भारतीय जनता पार्टी इस धर्म की राजनीति में चल, चलते रहेगी।
आपने कहा हाँ बीजेपी धर्म की राजनीति करती है, क्या उचित है धर्म को राजनीति में शामिल करना?
<laughs> धर्म एक्चुअली राजनीति जो है वो धर्म का ही हिस्सा है। धर्म को प्राप्त करने के लिए राजनीति अपनाई जाती है। जैसे कृष्ण थे, कृष्ण का जन्म क्यों हुआ?
कृष्ण का जन्म हुआ धर्म की स्थापना के लिए, कृष्ण का जन्म हुआ धर्म की स्थापना के लिए, और सारी जिंदगी कृष्ण ने क्या किया? सिर्फ राजनीति की, सिर्फ राजनीति की, धर्म को स्थापित करने के लिए। तो ऐसा बोल ही नहीं सकते हैं कि धर्म में राजनीति नहीं होना चाहिए। अरे धर्म का हिस्सा है राजनीति, और हम धर्म को एक अलग ही प्लेटफॉर्म में समझते हैं और राजनीति को अलग समझते हैं, तो ये गलत है। धर्म अगर राजनीति में धर्म नहीं होगा तो वो अधर्म होगा। जैसे आप, आप अब धर्म क्या है यही पहले जानना जरूरी है कि देश काल और परिस्थिति के हिसाब से जो सही है वही धर्म होता है। जैसे कि आप, अ, अ, एक पत्रकारिता के जो, अ, जो काम होते हैं, अगर वो आप अच्छे से नहीं निभाते हैं तो वो आपको खुद को, अ, अपनी आत्मा कचो, आपकी आत्मा कचोड़ेगी कि आप क्या कर रहे हैं। और अगर आप पत्रकारिता में रहते हुए अगर सच, सही का आप साथ देते हैं और, अ, कुछ चीज़ें उजागर करते हैं तो वो धर्म है। और अगर कुछ चीज़ों को छुपा देते हैं, जो, जो चीज़ें उजागर होनी चाहिए, तो वो अधर्म है। तो वही है कि अगर राजनीति में धर्म नहीं रहेगा तो वो अधर्म हो जाएगी, राजनीति वो कहीं की नहीं रहेगी राजनीति। तो राजनीति जो है वो एक टूल्स है धर्म को हासिल करने के लिए, धर्म को स्थापित करने के लिए।
लेकिन इसका विपरीत असर कर्नाटक चुनाव में देखने को मिला। भारतीय जनता पार्टी वहाँ धर्म की राजनीति के बावजूद भी फेल रही, क्या कहना चाहेंगे?
<laughs> धर्म की राजनीति पोलराइजेशन जो है, जो ध्रुवीकरण है, वो तो कांग्रेस ने किया था। आ, जो कांग्रेस है वो एक समुदाय विशेष की जो वोट लेने के लिए उन्होंने बजरंग दल का अपने मैनिफेस्टो में संकल्प पत्र लिया, संकल्प पत्र लिया कि हम बजरंग दलों, बजरंग दल को हम बैन करेंगे। इसका मतलब ये है कि एक समुदाय विशेष की उनको वोट चाहिए थी जेडीएस से, वो उन्होंने ले ली, उसमें वो कामयाब रहे। उसके बाद जीतने के बाद सीधा बजरंग बली का नाम ले रहे हैं। तो पहले आप बजरंग बजरंग दल का और बजरंग बली का अपोज करेंगे, उसके बाद जीतने के बाद अपने भविष्य को देखते हुए वो बजरंग बली का मतलब पूजा करेंगे। तो ये तो पोलराइजेशन तो उनकी तरफ से हुआ। भारतीय जनता पार्टी जिस विचारधारा के साथ थी, है और वही रहेगी। तो भारतीय जनता पार्टी ने ऐसा कोई किया नहीं जो ऐसा कोई ध्रुवीकरण होना था।
वर्तमान में चर्चित फिल्म केरला स्टोरी काफ़ी सुर्खियों में है, इसे लेकर भी काफ़ी राजनीति गरमाई हुई है। ऐसा माना जा रहा है कि इस फिल्म को लेकर तुष्टिकरण की राजनीति की जा रही है, कैसा मानते हैं इसको?
देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि केरला जो स्टोरी है वो वो किसी एक समुदाय विशेष के विरोध में नहीं है, वो देश विरोधी ताकतों के विरोध में है। ये हो सकता है कि जो एक लड़की दिखाई गई है वो किसी भी समुदाय की हो सकती थी, वो भारत में नहीं, वो किसी भी देश में हो सकती थी, लेकिन ऐसा क्या करना गलत नहीं है? बिल्कुल गलत है। जैसे हम मुंशी प्रेमचंद की कहानियां सुनते हैं, उसमें कई कहानियां हमारे को ये नहीं मालूम है कि वो आ, सही घटना पे आधारित है कि नहीं है, लेकिन हमारे को बहुत सारी चीज़ें सीख मिलती हैं। आज वो बोलते हैं कि बत्तीस हज़ार लड़कियां गायब नहीं हुई है केरला से, तो केरला शब्द वहाँ पर बत्तीस हज़ार लड़कियों के गायब होने का दिया ही नहीं गया। वो पूरे वर्ल्ड में हो सकता है कि बत्तीस हज़ार लड़कियां गायब हुई हों और वहाँ पर गई हों, तो ये हो सकता है। बाकी एक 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 इंटेंशन होता है पिक्चर का जो समझाने के लिए, जैसे मान मान लीजिए बॉर्डर पिक्चर, उसमें ये बताया गया था कि मतलब अब पाकिस्तान के साथ लड़ाई तो हुई थी और उसमें जिस जज्बे से हमारे कम सैनिक होने के बावजूद वो जिस जज्बे से लड़े थे, जो जज्बा था, जो इंटेंशन था हमारे जवानों का, वो मेन उसका उसकी आत्मा थी उस स्टोरी की। लेकिन उसमें एक सुहागरात का सीन भी था कि सुहागरात के बाद फिर तुरंत बॉर्डर पे जा रहा है, तो हो सकता है कि ये चीज़ें ना घटी हों। कोई लड्डू लड्डू बांटने का भी सीन था, तो हो सकता है कि वो चीज़ें ना घटी हों। छत टपक रही है, हो सकता है कि वो वो चीज़ें ना हुई हों, लेकिन इंटेंशन दिख रहा था, उसमें इंटेंशन दिखाया गया था। और वैसे ही केरला पिक्चर में भी इंटेंशन दिखाया गया है कि कैसे बच्चियों को बचाना चाहिए। मैं बोलता हूं कि एक ही बच्ची के साथ हुआ हो, मैं बोलता हूं नहीं हुआ होगा, मान लीजिए, लेकिन क्या इसको देख के कई बच्चियां जागृत नहीं हुई होंगी? ये जागृत करने का वो है। और आजकल जो राजनीति, पहले तो आ, पहले जो सरकारें थी वो कई पिक्चरों को बैन कर चुकी थी कि उनके आ, उनके सरकार के ऊपर आ जाता। जैसे किस्सा कुर्सी का हो गया, उन्नीस सौ चौरासी जो दंगे हुए थे सर, सिखों के ऊपर, उसके ऊपर फिल्म बनी थी, उसको बैन कर दी गई। इमरजेंसी के ऊपर पिक्चर बनी थी, उसको बैन कर दी गई। तो कई पिक्चरें बैन कर दी गई हैं जो सच सामने नहीं आने दिया जा रहा है, और आजकल सच सामने आने दिया जा रहा है, उसमें जागरूक होने जागृत होने दो। इसमें राजनीति का कोई लेना देना नहीं है, ना ही तुष्टिकरण का लेना देना है। ये मैं बोलता हूं कि वो एक लड़की आप लीजिए, उस लड़की वो लड़की हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध, पारसी, भाई किसी की भी हो सकती है, वो किसी भी देश में हो सकती है। तो क्या ऐसा रोकना गलत है या ऐसे लोगों को जागरूक करना क्या गलत गलत है? नहीं, जागृति हो रही है, उसको कि अन्यथा नहीं लेना चाहिए।
धर्म और राजनीति हमारे चर्चा का विषय है और आज धर्म और राजनीति की बात करें, धर्म में आजकल जो है वर्तमान में शोभा यात्रा हुआ, धार्मिक अनुष्ठान हुए, धार्मिक आयोजनों का क्रेज ऐसा बढ़ सा गया है, क्या इसे राजनीति परिवेश से जोड़कर देख सकते हैं?
<laughs> देखिए, आजकल तो पिक्चर जाना भी बहुत बढ़ गया है, आजकल लोग आउटिंग भी बहुत ज़्यादा जाते हैं, आजकल होटलिंग भी बहुत ज़्यादा करते हैं, आजकल लोग तीर्थ यात्रा में भी बहुत ज़्यादा जाते हैं, आजकल लोग टूरिस्ट भी बहुत ज़्यादा हो गए हैं। तो ये समृद्धि का घ्रोतक है। जैसे जैसे समृद्धि बढ़ेगी किसी भी फैमिली में या किसी भी देश में या किसी भी समाज में, तो उसमें भी धर्म बढ़ेगा, उसमें धार्मिक चीज़ों में रुचि आएगी लोगों को, और धर्म बढ़ेगा तो समृद्धि भी बढ़ेगी। आप मान लीजिए वो ये किसी भी कार्यक्रम में जाना या नहीं जाना अपने आप में सही और गलत नहीं है। अगर मान लीजिए कि आप घर में खाली बैठे हुए हैं या किसी के साथ गप्पे लड़ा रहे हैं तो अच्छा है ना कि आप धर्म में जाएं, कुछ बातें सीखने को मिलेगी। वहाँ पर कोई मतलब अधार्मिक काम या मतलब कोई कोई ऐसा काम तो नहीं हो रहा है जो समाज से, समाज के विरोध में हो। समाज के विरोध में तो ऐसा कोई काम नहीं हो रहा है, यहाँ वो कोई भड़काऊ तो भाषण नहीं दिया जा रहा है, वहाँ पर कुछ सीखने को मिल रहा है। और अगर मान लीजिए कि आपको जवाबदारी है कि आपको ऑफिस जाना है, आपकी जवाबदारी है कि मान लो किसी को हॉस्पिटल पहुंचाना है, मान लीजिए कि नमाज है, अब नमाज है, हम घर में बैठे हुए हैं तो नमाज पढ़ सकते हैं, तो उसी समय नमाज के समय हमारे को अगर पता चलता है कि हमारे को किसी को लेके हॉस्पिटल जाना है, तो वो ज, वो नमाज पढ़ने से ज़्यादा ज़रूरी है। तो वैसे ही कोई भी कार्यक्रम में जाएं या ना जाएं, अगर आप उस, अगर हम उससे बेटर काम क्या कर रहे हैं, ये भी ये भी एक धर्म है। जैसे मैं बताया कि देश काल और परिस्थिति में जो सही है, आज की डेट में जो सही चीज़ है, जो करना है वो हम करें, तो इसमें भी जाना मतलब सही है, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है, सभी लोग कर रहे हैं। और समृद्धि जैसे जैसे बढ़ेगी वैसे वैसे लोगों की रुचि बढ़ेगी। जी।
धार्मिक अनुष्ठानों के कार्यक्रम की बात हमने की तो ऐसा जोड़कर देखा जाता है कि भारतीय जनता पार्टी इन सब कार्यक्रमों को तवज्जो ज़्यादा देती है, लेकिन वर्तमान में ऐसा देखा जा रहा है कि सत्ताधारी प्रदेश में कांग्रेस की जो सरकार है उनके द्वारा भी काफ़ी अनुष्ठान धार्मिक किए जा रहे हैं, शोभा यात्राएं निकाली जा रही है, बजरंग बली की ओर काफ़ी आस्था दिखाई जा रही है। क्या कहना चाहेंगे?
दो लाइन बोलूँगा आपको, ठीक है, दो लाइन बोलूँगा और उसमें आपको सब समझ में आ जाएगा। भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस में क्या फ़र्क है। भारतीय जनता पार्टी धर्म की स्थापना के लिए राजनीति को अपनाई हुई है, धर्म की स्थापना के लिए राजनीति को अपनाई हुई है, और कांग्रेस ने राजनीति के लिए, राजनीति में स्थापित होने के लिए धर्म को अपनाया हुआ है। तो इसमें सभी दर्शकों को सब समझ में आ गया कि हम धर्म को कब ला रहे हैं, कब नहीं ला रहे हैं, कब किस कौम का हम समर्थन करना है। जैसे कि अभी केरला में हुआ चुनाव के पहले आपने किसी अलग कौम का समर्थन किया और चुनाव जीतने के बाद आप किसी अलग कौम का समर्थन कर रहे हैं, तो ये सब समझ में आता है। तो सत्ता में सत्ता को हासिल करने के लिए, राजनीति में स्थापित होने के लिए आप धर्म को ला, ला रहे हैं, धर्म को अपना रहे हैं, ये फर्क है। और भारतीय जनता पार्टी धर्म को स्थापित करने के लिए राजनीति को अपनाती है।
आखिर में एक सवाल है मेरा आपसे, हिंदुत्व को लेकर, क्या हिंदुत्व राष्ट्र बनाना उचित है? क्योंकि सभी का ये ध्येय है, सभी ऐसा प्रयास में जुटे हुए हैं। अक्सर लोग बाग खा, खासकर देखा जा रहा है कि कई समुदाय को छोड़ो, खा, खासकर हिंदुत्व को जगाने के लिए लोग बनाने के लिए कार्यक्रम भी कर रहे हैं, अनुष्ठान भी कर रहे हैं, हिंदुत्व जगाना है ये सोचकर आयोजन प्रयोजन भी कर रहे हैं। तो क्या हिंदुत्व राष्ट्र बनाना उचित है?
देखिए, बिल्कुल उचित है, बिल्कुल उचित है। क्यों उचित है? क्योंकि हम जिसको हिंदुत्व बोलते हैं, जो चालू भाषा में हमारे को समझ में आता है, वो हिंदुत्व नहीं है। हिंदुत्व सुप्रीम कोर्ट ने भी बोला है कि वो एक लिविंग स्टाइल है, जीवन जीने की पद्धति है। अब हिंदुत्व क्या है? हिंदुत्व सिर्फ एक कौम को, एक कौम को अगर वो यहाँ पर रहे और दूसरी कौमें रहे ही मत, ऐसा नहीं बोलती। हिंदुत्व बहुत पहले से, सनातन धर्म मतलब आदिकाल से यहाँ पर हिंदुस्तान में हिंदुत्व है। हिंदुत्व का, हिंदुत्व है तो सेकुलरिज्म है। हिंदुत्व बोलता है कि अपनाओ, दूसरों को भी अपनाओ। हिंदुत्व है तो सेकुलरिज्म है, क्योंकि हिंदुत्व होने के कारण ही आज तक भारत ने अपने आप किसी के ऊपर भी हमला नहीं किया। जिसने हमला किया उसको जवाब दिया, लेकिन हमला नहीं किया। ये हिंदुत्व की एक, एक खासियत है। ये हिंदुत्व की खासियत है कि मतलब बाहरी आक्रांतें भी आई, उसको भी अपना लिया कि वो अगर जुर्म नहीं कर रहे हैं, अगर वो रहना चाहते हैं। हिंदुत्व वो है जो जुर्म अगर करता है तो उसको जवाब देना है, दूसरों को जवाब नहीं देना है। भले वो उसके बेटा हो, भले वो उसका भाई हो, परिवार हो उसका। हिंदुत्व ये है। हिंदुत्व बिल्कुल होना चाहिए, क्यों नहीं होना चाहिए? हिंदुत्व में बुराई क्या है? और हिंदुत्व मेन बात यह है कि हिंदुत्व के कारण ही सेक्युलरिज्म है। जो ये बोलते हैं कि सेक्युलरिज्म खत्म हो जाएगा, एक हम मतलब एक रूमर फैला हुआ है कि हिंदुत्व के कारण सेक्युलरिज्म खत्म हो जाएगा, नहीं।
वो हिंदुत्व सिर्फ हिंदू का नहीं है, हिंदुत्व न्याय के ऊपर आधारित होता है। समाज में, समाज में न्याय रहे, न्याय से चलना चाहिए, वो हिंदुत्व की ये मतलब मेन क्वालिटी है और ये एक जीवन पद्धति है। किसी एक कौम विशेष के लिए हिंदुत्व नहीं है, और लेकिन जरूर होना चाहिए, भारत में हिंदुत्व जरूर आना चाहिए और अखंड भारत बनना चाहिए।
लेकिन मैं खुद अपने शब्दों में एक, एक लाइन पूछना चाहूँगी, हिंदुत्व है क्या?
हाँ, हाँ,
क्योंकि देखा जाता है तो अफगानिस्तान में रहने वाला अफगानी कहलाता है, पाकिस्तान में रहने वाला पाकिस्तानी कहलाता है, हिंदुस्तान में रहने वाला हिंदुस्तानी कहलाता है।
हाँ,
तो यहाँ सभी यहाँ धर्म के लोग रहते हैं। एक मुस्लिम बड़ा समुदाय का वो भी है जो यहाँ शामिल है, वो भी तो एक हिंदुत्व की श्रेणी में आता है, हिंदुस्तानी ही कहलाता है। फिर उसके साथ वाद विवादों का दौर क्यों?
बिल्कुल, बहुत अच्छा सवाल आपका, बहुत ही अच्छा सवाल। हमारे संविधान में बहुत सारी चेंजेस हैं जिसको हमारे को करना है अभी। जैसे हिंदुत्व बोलता है कि सभी के लिए कानून एक होना चाहिए, है ना, तो यूनिफॉर्म लॉ होना चाहिए वहाँ पर। ऐसे ही मतलब सबको समान अधिकार मिलने चाहिए। हिंदुत्व की मेन जो मेन जो आप बोलेंगे ना, तो हिंदुत्व जो पराक्रम और परिक्रमा है, तो परि, पराक्रम को वो ऊपर लाता है। वो हिंदुत्व परिक्रमा चापलूसी को नहीं, पराक्रम को ऊपर लाता है। हिंदुत्व बोलता है कि जो सही में उसका हकदार है उसको वो चीज मिलनी चाहिए जिस चीज का वो हकदार है। और हिंदुत्व बोल हिंदुत्व अपनाने की चीज है। हिंदुत्व अगर कोई आ, जो हिंदुत्व को जानते हैं तो वो यही बोलते हैं कि अगर मान लीजिए कि हिंदुत्व यहाँ पर है और आप उसको अपनाते हैं, मान लीजिए, मैं कौम को अपनाने की बात नहीं बोल रहा हूं, कौम को अपनाने की बात नहीं बोल रहा हूं, मैं हिंदुत्व को, हिंदुत्व के लॉ को अपनाने की बात बोल रहा हूं। अगर आप मान लीजिए कि यहां पर का संविधान है, अगर इस संविधान को आप मानते हैं मान लीजिए, तो वो संविधान आ, इंडिया में, मतलब जो इंडिया का संविधान है वो इंडिया में तो उन्हीं लोगों को रहने देगा। हम लोग यही चाहते हैं कि जो हिंदुत्व के लॉ हैं वो हिंदुत्व को मतलब अपनाए और हिंदुत्व के हिसाब से रहे, बात खत्म। बाकी वो अपने कौम, वो मतलब लाल शर्ट पहन रहा है, नीली शर्ट पहन रहा है, पीली शर्ट पहन रहा है, वो उसका व्यक्तिगत व्यक्तिगत उसका इंटरेस्ट है। लेकिन जब आप समाज में आते हो, आपको लाल शर्ट पहनना, आपको हाथ हिलाना आपकी आपकी मतलब आज़ादी है, लेकिन वो हाथ दूसरों को टच नहीं होना चाहिए, दूसरों को आ, मतलब लगनी नहीं चाहिए। ये हिंदुत्व है। ये ये बोलता है कि वो समाज के लिए आप आ, वो विद्रोही ना बने, समाज के लिए आप एंटी ना बने, ये हिंदुत्व है।
सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद। धर्म और राजनीति साथ ही हिंदुत्व को लेकर हमसे आप चर्चा की, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
तो ये थे के एस चौहान जी, अपनी बेबाक बोलचाल के लिए, अपनी प्रतिक्रिया के लिए और ख़ासकर अपने बड़ बोलापना यानी हर चीज़ का नॉलेज तो ये रखते हैं, राजनीति के साथ ही धर्म को लेकर भी ये काफ़ी नॉलेज रखते हैं, जानकारी रखते हैं। हमारे साथ आज जो चर्चा का विषय था धर्म और राजनीति, इसे लेकर हमने इनसे चर्चा की और काफ़ी सवालों के जवाब इन्होंने काफ़ी बेबाकी से दिए। तो लगातार हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए ग्रैंड ACN news. नमस्कार।